जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का the Ganga academy के YouTube channel पर। दोस्तों, यदि आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है। आज की क्लास में हम टॉप ट्वेंटी प्रश्नों को कवर करेंगे, जो कि हमने सारे प्रश्न जो है सिंधु घाटी सभ्यता से लिए। कहाँ से लिए हैं? सिंधु घाटी सभ्यता से। दोस्तों, आपको बता दें, सिंधु घाटी सभ्यता का जो काल है वो ढाई हज़ार ईसा पूर्व से लेके सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक माना जाता है, यानी कि दो हज़ार पाँच सौ ईसा पूर्व से लेके सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक माना जाता है। तो दोस्तों, आज की क्लास में हमने सारे प्रश्न जो है सिंधु घाटी सभ्यता से लिए हैं। दोस्तों, बात करें सिंधु घाटी सभ्यता की, तो यह सभ्यता हमें जो है सिंधु नदी के तट पर मिली थी। किस नदी के तट पर मिली थी? सिंधु नदी के तट पर मिली थी। किस नदी के तट पर? तो आप कहेंगे सर सिंधु नदी के तट पर मिली थी, इसलिए जो है हमें इस सभ्यता को सिंधु घाटी की सभ्यता कहते हैं। दोस्तों, अगर बात करें सिंधु घाटी सभ्यता की, तो इसकी पहली खुदाई जो है हड़प्पा नामक स्थल से हुई थी। कहाँ से हुई थी? हड़प्पा नामक स्थल से हुई थी, इसलिए हम जो है इसको हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं। तो क्या कहते हैं? हड़प्पा सभ्यता भी। अब हम जो है बीस प्रश्नों को सॉल्व करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता से, जो किसी ना किसी एग्जाम में आपसे पूछे गए हैं। जैसे प्रश्न नंबर एक, सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है ए अपने नगर नियोजन के लिए, बी मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा के लिए, सी अपने कृषि संबंधी कार्यों के लिए, डी अपने उद्योगों के लिए। तो दोस्तों, इसका जो सही आंसर होगा ए अपने नगर नियोजन के लिए। आपको बता दें, सिंधु घाटी सभ्यता जो थी इसमें जो नालियाँ मिली वो आपको ढकी हुई मिली थी, और सड़कें जो थी वो क्या थी, चौड़ी ही थी। इसलिए हम ये अनुमान लगाते हैं कि ये सिंधु घाटी जो सभ्यता थी एक नगरीय सभ्यता यानी कि शहरी सभ्यता थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए अपने नगर नियोजन के लिए। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर दो की बात करें, भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर था। भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर A Harappa, B Punjab, C Mohenjodaro, D Sindh. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए हड़प्पा। क्या हो जाएगा? हड़प्पा।
हड़प्पा के बारे में दोस्तों बता दें तो ये आपका मोंटगोमरी जिला पंजाब पाकिस्तान में पड़ता है। इसकी खोज 1921 ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? 1921 ईस्वी में। और ये आपका जो है रावी नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के किनारे? आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा हड़प्पा जो स्थल है किस नदी के किनारे स्थित है, तो आपको ध्यान रखना है रावी नदी के किनारे। किस नदी के किनारे? रावी नदी के किनारे। कब खोज हुई? सन 1921 ईस्वी में। किसने की? तो आपको ध्यान रखना है दयाराम साहनी ने। किसने की थी? दयाराम साहनी ने। अगला प्रश्न है हमारा दोस्तों प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन की बात करें तो मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? A Punjab, B Sindh, C Gujarat, D Uttar Pradesh. तो दोस्तों आपको बता दें इसका जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा? बी। क्या होगा? बी सिंध। मोहनजोदड़ो जो है आपका सिंध प्रांत पाकिस्तान में स्थित है। सिंध की बात करें दोस्तों तो ये आपका सिंधु नदी के किनारे स्थित है और इसकी जो खोज की थी मोहनजोदड़ो की, आपको ध्यान रखना है एग्जाम से आपसे पूछेगा मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी, तो आपको ध्यान रखना है राखाल दास बनर्जी ने। किसने? राखाल दास बनर्जी ने जो है इस मोहनजोदड़ो की खोज की थी। पूरा नाम है इसका, पूरा नाम है इनका राखाल दास बनर्जी। क्या है? राखाल दास बनर्जी। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार की बात करें तो चार में आपसे पूछा है सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? ए ईंट से, बी बांस से, सी पत्थर से, डी लकड़ी से। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ए ईंट से। सिंधु सभ्यता के जो घर थे ये ईंट से बनाए जाते थे। किससे? ईंट से। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर पाँच। प्रश्न नंबर पाँच की बात करें तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो ऑप्शन आपके सामने है ए व्यापार, बी पशुपालन, सी शिकार, डी कृषि। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ए व्यापार। क्या हो जाएगा? व्यापार। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग आपको बता दें ये कृषि भी करते थे, व्यापार भी करते थे, पशुपालन भी करते थे, लेकिन आपसे पूछा है मुख्य व्यवसाय, तो मुख्य व्यवसाय आपको ध्यान रखना है इनका व्यापार था। ये व्यवसाय में सोना, सोना हो गया आपका, चांदी, तांबा, सोना, चांदी, तांबा, टीन, कांसा आदि वस्तुओं का क्या करते थे? आयात करते थे। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर छः। प्रश्न नंबर छः की बात करें, सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर बंदरगाह कौन सा था? यानी कि आपको बताना है सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह नगर कौन सा था? A Kalibangan, B Lothal, C Ropar, D Mohenjodaro. तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका बी। क्या होगा? बी लोथल। बात करें दोस्तों लोथल की, तो लोथल जो है आपका ये किस नदी के किनारे स्थित है? आपको ध्यान रखना है। यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं कि कौन सा स्थल किस नदी के किनारे स्थित है। लोथल आपका जो है भोगवा नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के किनारे? भोगवा नदी के किनारे। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात की बात करें, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? A Rajasthan, B Gujarat, C Madhya Pradesh, D Uttar Pradesh. तो आपको ध्यान रखना है कालीबंगन जो है आपका ये राजस्थान राज्य में स्थित है। किस राज्य में? राजस्थान में। कालीबंगन की बात करें तो कालीबंगन जो है आपका दोस्तों ये घग्गर नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के किनारे? घग्गर नदी के किनारे स्थित है। आपको ध्यान रखना है कालीबंगन। अगर आपसे पूछा जाए किस प्रदेश में है तो राजस्थान में है, और किस जिले में तो आपको ध्यान रखना है हनुमानगढ़ जिले में। किस जिले में? हनुमानगढ़ जिले में। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर आठ। प्रश्न नंबर आठ की बात करें, हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे। ए ग्रामीण, बी शहरी, सी खानाबदोश, डी जनजातीय। तो दोस्तों हमने आपको शुरुआत में ही बताया था कि हड़प्पा सभ्यता कैसी थी, एक नगरीय यानी कि शहरी सभ्यता थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी शहरी। हड़प्पा सभ्यता के जो निवासी थे ये कैसे थे? शहरी। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर नौ, इसमें आपसे पूछा है निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। A Sir John Marshall, B R D Banerjee, C A Cunningham, D Dayaram Sahni. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों डी दयाराम साहनी। दयाराम साहनी ने सिंधु घाटी सभ्यता की खोज जो है 1921 ईस्वी में की थी। कहाँ से की थी? 1921 ईस्वी में की थी। इन्होंने सबसे पहले हड़प्पा स्थल को खोजा था जो कि रावी नदी के किनारे स्थित है। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर दस।
प्रश्न नंबर दस की बात करें तो हड़प्पा सभ्यता हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? ए वर्गाकार, बी आयताकार, सी त्रिभुजाकार, डी गोलाकार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी त्रिभुजाकार। हड़प्पा सभ्यता के जो हमें स्थल मिले थे दोस्तों, कुछ स्थल हमें पाकिस्तान में, कुछ स्थल हमें जम्मू कश्मीर, हरियाणा, कुछ गुजरात में मिले। इस प्रकार से जब पूरी हमें सिंधु घाटी सभ्यता देखने को मिली, जब हमने इसका आकृति को देखा तो एक त्रिभुजाकार के रूप में जो है आकृति बनी, इसलिए इसका आकार जो है त्रिभुजाकार रूप में था। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर ग्यारह, मोहनजोदड़ो को किस एक अन्य नाम से भी जाना जाता है? ए जीवितों का टीला, बी कंकालों का टीला, सी दासों का टीला, डी मृतकों का टीला। तो दोस्तों इसका आपका जो सही आंसर हो जाएगा डी मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो से जो है हमें एक मृतकों का टीला मिला है, इसलिए मोहनजोदड़ो को जो है मृतकों का टीला भी कहते हैं। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर बारह। प्रश्न नंबर बारह की बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में था? A Kalibangan, B Ropar, C Banamali, D Lothal. तो आपको ध्यान रखना है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्या? लोथल। लोथल जो है आपका ये गुजरात राज्य में स्थित है। लोथल कहाँ स्थित है? गुजरात राज्य में। आपसे पूछा जाए किस नदी के किनारे स्थित है तो आपको ध्यान रखना है भोगवा नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के किनारे? भोगवा नदी के किनारे। और इनकी खोज की थी, यानी कि लोथल नगर की बात करें तो इसकी खोज रंगनाथ राव ने की थी। किसने की थी? रंगनाथ राव ने जो है लोथल नगर की खोज की थी। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर तेरह। प्रश्न नंबर तेरह की बात करें, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? ए 1935 ईस्वी, बी 1942 ईस्वी, सी 1901 ईस्वी, डी 1921 ईस्वी। तो हमने आपको शुरुआत में ही बताया हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता बात एक ही है। इसकी खोज जो है 1921 ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? 1921 ईस्वी में। आपसे पूछा जाए सिंधु घाटी सभ्यता में खोजा गया सबसे पहला स्थल, तो आपको ध्यान रखना है हड़प्पा। क्या था? हड़प्पा, जो कि रावी नदी के तट पर स्थित है।
अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर चौदह, सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे? ए आत्मा और ब्रह्म में, बी कर्मकांड में, सी यज्ञ प्रणाली में, डी मातृ शक्ति में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों डी मातृ शक्ति में, यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे ये मातृ शक्ति में विश्वास करते थे। आपसे पूछा जाएगा सिंधु घाटी सभ्यता का समाज कैसा था, तो आपको ध्यान रखना है सिंधु घाटी सभ्यता का जो समाज था ये मातृ सत्तात्मक था। क्या था? मातृ सत्तात्मक। कैसा था? मातृ सत्तात्मक था सिंधु घाटी सभ्यता का समाज, यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता में माता के नाम से जो है पहचाना जाता था। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर पंद्रह, किस हड़प्पा कालीन स्थल से नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई है? नृत्य मुद्रा में जो स्त्री की मूर्ति मिली है कांस्य की, वो कहाँ से प्राप्त हुई है? A Mohenjodaro, B Kalibangan, C Harappa, D Banamali. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका ए मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो से जो है नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांस्य मूर्ति मिली है। दोस्तों आपको ध्यान रखना है, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि आपसे पूछा जाए कि सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा शहर कौन सा है, तो मोहनजोदड़ो जो है ये सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा शहर है। इसकी खोज राखल दास बनर्जी ने की थी, आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर सोलह, हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे? हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे? ए सोना एवं चांदी, बी तांबा एवं कांसा, सी टीन एवं सीसा, डी लोहा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी यानी कि लोहा। हड़प्पावासी जो थे ये लोहा से परिचित नहीं थे। और आपको ध्यान रखना है हड़प्पावासी जो लोग थे यानी सिंधु घाटी सभ्यता के लोग, ये आपके युद्ध और तलवार से भी परिचित नहीं थे। किससे? युद्ध और तलवार से भी परिचित नहीं थे, ना ही लोहा से। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर सत्रह। प्रश्न नंबर सत्रह की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सी फसल हड़प्पा कालीन लोगों द्वारा उत्पादित नहीं की जाती थी?
आपको बताना ए जौ, बी दालें, सी चावल, डी गेहूं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी दालें, यानी कि हड़प्पावासी जो थे ये दालों का उत्पादन नहीं करते थे, ये जौ, चावल और गेहूं का उत्पादन करते थे। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर 18, मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति शिव ऑब्लिक आद्य शिव मोहर में किन किन जानवरों का अंकन हुआ है? ए व्याघ्र एवं हाथी, बी गेंडा एवं भैंसा, सी हिरण, डी इनमें से सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी इनमें से सभी, यानी कि मोहनजोदड़ो से जो प्राप्त पशुपति शिव की मोहर मिली है उसके चारों ओर व्याघ्र, हाथी, गेंडा एवं भैंसा जो है ये अंकन हुआ है इनका। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर उन्नीस, उन्नीस की बात करें, किस हड़प्पा कालीन स्थल से पुजारी की प्रस्तर मूर्ति प्राप्त हुई है? A Harappa, B Mohenjodaro, C Lothal, D Rangpur. तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ए हड़प्पा। दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? हड़प्पा। हड़प्पा आपका रावी नदी के तट पर स्थित है और इसकी खोज 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी ने की है, आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है आज की क्लास का हमारा अंतिम और नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न नंबर 20, सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल में घरों में कुओं के अवशेष मिले हैं? A Harappa, B Kalibangan, C Lothal, D Mohenjodaro. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों डी मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो से जो है घरों में कुएं के अवशेष मिले हैं। क्या मिले हैं? घरों में कुएं के अवशेष कहाँ से मिले हैं? मोहनजोदड़ो से। दोस्तों आपको बता दें मोहनजोदड़ो जो है ये पाकिस्तान के लरकाना जिले में स्थित है। कहाँ स्थित है? लरकाना जिले में और सिंधु नदी के तट पर है। तो दोस्तों आज की क्लास में हमने सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित टॉप 20 प्रश्नों को जो है कवर किया। इसी प्रकार की क्लास देखने के लिए हमारे YouTube channel the Ganga academy से आप जुड़ सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। आज की क्लास जो हम यहीं पर समाप्त करते हैं दोस्तों। तब तक के लिए आपको जय हिंद, वंदे मातरम।